नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फेड़ से हमारे यूटूब चैनल दोस्तों चाड़क की नीति की एक महतपूर वीडियो आपके समझ प्रस्तूत कर रहा हूँ चाड़क की नीति को पूरी तरह और बेहतर ढंक से समझने के लिए इस वीडियो को बिलकुल आंत तक जरूर देखिए क्योंकि अधूरा ग्यान हम ऐसा नुकसान दायक होता है दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि आउरत का ये एक अंग चुना सबसे बड़ा पून्ने माना जाता है इस अंग को चुने मातर से बदल सकती है आपकी खिसमत और सबसे जल्दी लोग बन रहे हैं करोड़ पती तो कौन सा है वो एक अंग चलिए जान लेते हैं उसके बारे में दोस्तों हिंदु धर्म में आउरतों को देवी का दरजा दिया जाता है इसलिए महिलाओं के सम्मान की बात हमारे समाज के लोगों के दौरा की जाती है आईसा कहा जाता है कि जो कोई ब्यक्ति सच्छे मन से इस्त्री का सम्मान करता है तो उस ब्यक्ति को अपने जीवन में काई भी भी किसी طरह की परेसानी का सामना नहीं करना पड़ता लेकिन क्या आपको यह बात मालूम है कि अगर आप इस्त्रियों के सरीर के एक खास अंग को छूते हैं तो आपको महापुन्य मिलता है और आपकी सोई हुई किसमत जाग उठती है अगर आपको नहीं पता तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इस्त्रिय के उस अंग के बारे में बताएंगे जिसे छूने से किसी भी वेक्टि की सोई हुई किसमत बदल जाती है दोस्तो के प्याहआँ, सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और लाइक करना भूल जाएंगे, और रोजना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को फ्री में सस्क्राइब कर एक इस्त्री ही किसी व्यक्ति की मा होती है, तो किसी की बहन और किसी की बहु अलग-अलग स्वरूप में इस्त्रिया मनुस्य के जीवन में खुसिया लाने का काम करती है, इस्त्रियों के बगर पूरुसों का इस धर्ती पर अस्थित भी असंबब है, एक इस्त्री ही पूरु जीवन में आने वाले हर एक दर्द को आराम से सहने वाले एक इस्तिरी विप्री से विप्री परिस्तितियों को भी हसी खुशी जहल लेती है कठिन से कठिन परिस्तियों में भी हमेशा अपने चेहरों पर मुस्कान बनाए बाले महिलाए अपने बच्चों को भी अच्छे अच्छे संसकार देने का काम भी करती है इसके अलाबा एक इस्तिरी अपने बंस को आगे बढ़ाने में भी अपनी अहम भूम का निभाती है इसके साथ ही साथ उस व्यकति को अपने जीवन में कामियाबी भी बहुत असानी से मिल जाती है इस तिनियों के पैर छूने से मिलने वाले आसिरभाद की बज़े से व्यकति के जीवन से निरासा का अंत हो जाता है निरासा का अंत होने के कारण मनुस्य के अंदर सकारात्मक उर्जा का प्रबाख होने लगता है जिसकी बजह से ब्यक्ति धीरे-धीरे सफल होने लगता है दोस्तो हमारा आज का वीडियो बस यही तक था आसा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कमेंट सेर करना बिलकुल भी मत भूल तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसा हिग्यान मर्धा का और knowledgeable videos के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत